Hello guys, welcome to ot education. आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Analog Electronics की सीरीज़ में। आज के लेक्चर में हम करेंगे नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर प्रैक्टिकल और Ideal दोनों। आ, मैं ideal non inverting amplifier आपको पहले बताऊंगा, उसके बाद हम practical non inverting amplifier करेंगे। इससे पहले वाले लेक्चर में मैंने वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट आपको बताया था और वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट आपको पता होना चाहिए आगे के कंसेप्ट करने के लिए। अगर आपको वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट नहीं पता तो आप मेरा लास्ट लेक्चर दे सक, देख सकते हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट को बहुत ही बेसिक तरीके से आपको समझाया। तो I hope आप सभी को जिन्होंने वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट का लेक्चर मेरा देखा है उनको वर्चुअल वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट समझ आ गया होगा और उसी कंसेप्ट को लेकर हम आगे operational amplifier में नॉन इन्वर्टिंग और इन्वर्टिंग एम्पलीफायर को स्टडी करेंगे। आज हम नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर स्टडी कर रहे हैं। पहले मैं आपको ideal non inverting amplifier बताऊंगा, फिर हम practical non inverting amplifier करेंगे। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर हम कर रहे हैं आज। तो नॉन inverting op amp. तो पहले मैं आपको सर्किट डायग्राम बताया था नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का कि नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर दिखता कैसा है, तो उसके बारे में हम फिर डिस्कस करेंगे सर्किट डायग्राम से। तो बेसिकली ये मेरा एक op amp हो गया, यहाँ से हम आउटपुट लेते हैं। नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है इसलिए हम इसके नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पर इनपुट देंगे और इन्वर्टिंग टर्मिनल को ग्राउंड कर देंगे। यही बताया था मैंने बेसिक्स में जब आपको इन्वर्ट नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर कराया था, वो बस मैंने इंट्रोडक्शन दिया था। जो रियल नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है, जो रियल कंसेप्ट है, वो आज की क्लास में हम करेंगे। This resistance is R two, this is R one, this is inverting terminal and this is non inverting terminal, जिसपे हमने इसको एक वैल्यू दी है वी एस। यहाँ पर हम इसका ओपन लूप गेन लिखते हैं जो है इनफाइनाइट। इनफाइनाइट क्यों? क्योंकि हम ideal non inverting amplifier कर रहे हैं। पहले ये एक ideal non inverting amplifier है, आप अपनी कॉपी में टॉपिक डाल लीजिए ideal non inverting amplifier. इसके बाद हम प्रैक्टिकल करेंगे। अभी मैं आपके सामने Ideal डिस्कस कर रहा हूँ, ideal non inverting amplifier. Non inverting किस लिए? नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पर मैंने इनपुट दिया, आउटपुट का टर्मिनल ये है, इन्वर्टिंग टर्मिनल मेरा ग्राउंड है। ये एक टिपिकल सर्किट डायग्राम है इन्वर्टिंग नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का। इसके अलावा इस सर्किट डायग्राम को अगर मैं रीड्रॉ करूँ, रीड्रॉ करके थोड़ा सा अरेंजमेंट मैं चेंज कर दूंगा इसकी, जो कि एक कन्वेंशनली हर बुक में मिलता है आपको। ये इस वाले फिगर में मैंने कुछ नहीं किया, बस इस जो फर्स्ट फिगर था मेरा उसके एलिमेंट्स को रीअरेंज कर दिया। फर्स्ट फिगर के एलिमेंट्स को रीअरेंज कर दिया मैंने और बाकी कुछ नहीं किया। दोनों फिगर जो मैंने आपके सामने अभी बनाए हैं, this is figure A, this is figure B, दोनों फिगर जो है वो सेम है। ये वाला फिगर और ये वाला फिगर सेम है। इस फिगर और इस फिगर में डिफरेंस क्या है, मैंने इन्वर्टिंग टर्मिनल इसमें ऊपर बनाया और फीडबैक ऊपर से दिया है। इस फिगर में इन्वर्टिंग टर्मिनल नीचे बनाया और फीडबैक नीचे से दिया। तो दोनों फिगर सेम है। कन्वेंशनली हर बुक में, हर एनालॉग की बुक में आपको नॉर्मली ये वाला फिगर देखने को मिलता है। कैलकुलेशन करना थोड़ा सा ईजी होता है, बाकी कुछ नहीं। आप ये भी यूज़ कर सकते हैं, बिल्कुल भी डिफरेंस नहीं है दोनों फिगर्स में। पहले वाली क्लास में मैंने आपको देखा होगा, आपको इससे पहले वाली क्लास में जो एग्जाम्पल मैंने बताया था वो इस फिगर के बताए थे, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। ये फिगर भी हम कर सकते हैं, उस एग्जाम्पल को इस फिगर से भी कर सकते हैं, कुछ भी चेंज नहीं है, सब सब कुछ सेम है, बस ओरिएंटेशन एलिमेंट्स की मैंने चेंज कर दिया, तो कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसमें। ये फिगर और ये फिगर दोनों सेम है, तो इसको इरेज कर देता हूँ। बस मैंने आपको दिखाने के लिए बनाया था कि फिगर इसको मैं ऐसे भी बना सकता हूँ और हम inverting op amp इस फिगर में ही डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये एक ideal non inverting amplifier है, तो इसका ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होगा। अब क्योंकि एक ideal non inverting amplifier है, एक ideal non inverting amplifier जिसका ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होगा, उसमें वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट तो वैलिड होगा। क्यों? क्योंकि नेगेटिव फीडबैक है, एक कंडीशन ये हमारी फुलफिल हो रही है, प्लस इसका जो ओपन लूप गेन है वो इनफाइनाइट है, ये भी हमारी कंडीशन फुलफिल हो रही है। वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट इसमें लगेगा, इसका मतलब क्या है, इसका नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल और इन्वर्टिंग टर्मिनल पे जो वोल्टेज होगी वो सेम होगी। यहाँ पर देखो, because of virtual ground V non inverting equals to V inverting हो जाएगा हमारा, ठीक है। वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट से नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे वोल्टेज कितनी है, V S, V non inverting equal to V S, तो वी इन्वर्टिंग पर भी कितनी हो जाएगी, वी एस, ठीक है। वी इन्वर्टिंग पर, वी इन्वर्टिंग मेरा ये वाला पॉइंट है, this this is this point is V non inverting and this point is V inverting. ये मेरा वी इन्वर्टिंग है, ये नॉन इन्वर्टिंग है। तो V non inverting inverting पर मेरी वोल्टेज वी एस है, तो वी इन्वर्टिंग पर भी मेरी वोल्टेज वी एस हो जाएगी। क्यों? वर्चुअली ग्राउंड है। वर्चुअल ग्राउंड क्यों है, मैंने कंसेप्ट आपको समझाया था लास्ट क्लास में, वर्चुअल ग्राउंड का स्पेशल मैंने क्लास ली थी, तो आपको डाउट नहीं होना चाहिए वर्चुअल ग्राउंड में। वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट क्या है, अगर हमारा जो ओपन लूप गेन होता है वो इनफाइनाइट होता है, इसका मतलब हमारा जो वी डी होता है that means non inverting minus inverting, वो भी ज़ीरो होता है। वी डी ज़ीरो होने की वजह से non inverting equal to inverting हो जाता है। दैट मीन्स इस टर्मिनल पे जो वोल्टेज होगी वही इस टर्मिनल पे वोल्टेज होगी। अब इस टर्मिनल पे जो वोल्टेज है वो है वी एस, तो इस टर्मिनल पे वोल्टेज हो जाएगी वी एस, दोनों टर्मिनल पे वी एस वोल्टेज होगी। इस टर्मिनल पे वोल्टेज वी एस है, इसका मतलब ये जो वोल्टेज है ये वही वोल्टेज है जो आर वन के अक्रॉस है, और ये रेजिस्टेंस है, इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो वही इन्वर्टिंग ही है। यहाँ पर जो वोल्टेज है ना, ये पूरी ब्रांच शॉर्ट है ना, यहाँ पर जो वोल्टेज है वो ही आर वन के अक्रॉस वोल्टेज है। That means V inverting voltage R one के अक्रॉस वोल्टेज है। ठीक है, हमें पता है कि ideal op amp में जो इंटरनल करंट होता है ना वो ज़ीरो एम्पियर होता है। ये मैंने आपको बताया था ideal op amp के बारे में, ideal op amp की प्रॉपर्टी जब बताई थी तो मैंने बताया था कि ideal op amp में इंटरनल करंट हमारा जीरो होता है। इंटरनल करंट जीरो है, दैट मीन्स इस ब्रांच में कोई करंट नहीं है, इसका मतलब इस ब्रांच में भी कोई करंट नहीं होगा, इसका मतलब इस ब्रांच में कोई करंट ही नहीं है, इस वाली ब्रांच में कोई करंट नहीं है। करंट यहाँ से सीधा आर टू से लेकर आर वन में आ रहा है, इस ब्रांच में कोई करंट नहीं है। ठीक है, अगर इस ब्रांच में कोई करंट नहीं है तो करंट सीधा आर टू से आएगा और आर वन पे जाएगा। दैट मीन्स आर वन और आर टू दोनों सीरीज में कनेक्टेड है। इस ब्रांच में करंट ना होने से आर वन और आर टू दोनों सीरीज में कनेक्टेड हो गए। आर वन और आर टू को अगर मैं बाहर निकाल दूँ एक बार समझाने के लिए आपको, ये देखो V output R two R one, ठीक है। अब मैंने ये वाली ब्रांच हटा दी क्योंकि इसमें करंट नहीं है, ये हटा दिया, और आर टू मेरा वी नोट से कनेक्टेड है तो मैंने ये दिखा दिया। ठीक है, इसका मतलब क्या हुआ, ये जो वी नोट है ना, ये वी नोट, ये V naught V output R one और आर टू दोनों के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो है आउटपुट वोल्टेज। आर वन और आर टू दोनों ब्रांच के अक्रॉस की वोल्टेज है। ये जो वी आउट है ना, किस केस में जब इंटरनल करंट जीरो है तो R one output voltage R one और आर टू दोनों रेजिस्टेंस के अक्रॉस टोटल वोल्टेज है वी आउटपुट, मैंने बताया वहाँ पे आपको बाहर निकाल के। ठीक है, अगर वी आउट इन दोनों रेजिस्टेंस के अक्रॉस टोटल वोल्टेज है तो क्या मैं वोल्टेज डिवीजन रूल से आर वन के अक्रॉस वोल्टेज निकाल सकता हूँ? वोल्टेज डिवीजन रूल सबको पता है। आर वन के अक्रॉस मुझे अगर वोल्टेज निकालनी है तो कुछ ऐसे हो जाएगी आर वन के across voltage, R one resistance upon R one plus R two into जो टोटल इन दोनों आ, के सीरीज कनेक्शन के अक्रॉस है, दैट इज वी आउटपुट. ये जो वोल्टेज है, ये जो मैंने एक्सप्रेशन लिखा है, ये मेरे पास वोल्टेज आ गई आर वन रेजिस्टेंस के अक्रॉस। और अभी जस्ट इससे पहले मैंने आपको बताया कि आर वन रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज कितनी है, इन्वर्टिंग वोल्टेज। तो मेरे पास वी इन्वर्टिंग की वैल्यू आ गई है।
ये मेरे पास वी इन्वर्टिंग की वैल्यू आ गई। वी इन्वर्टिंग वोल्टेज जो है मेरा R one upon R one plus R two into V naught, ठीक है। वी इन्वर्टिंग मेरा R one upon R one plus R two into V naught है। मैं यहाँ पर देखा, मैंने यहाँ पर सॉल्व किया आपके सामने, सॉल्व नहीं प्रूफ किया। यहाँ पर इस वाले इस वाले एक्सप्रेशन को देखो, इस वाले एक्सप्रेशन पर जो एक्सप्रेशन क्या बोलता है, इन्वर्टिंग वोल्टेज मेरा वी एस है, इन्वर्टिंग वोल्टेज मेरा वी एस है, दैट मीन्स इन्वर्टिंग वोल्टेज ही मेरा इनपुट है। क्यों? वर्चुअल ग्राउंड के कंसेप्ट से नॉन इन्वर्टिंग वोल्टेज मेरा वी एस था, वर्चुअल ग्राउंड के कंसेप्ट से नॉन इन्वर्टिंग मेरा वी एस था, वर्चुअल ग्राउंड के कंसेप्ट से इन्वर्टिंग वोल्टेज भी वी एस हो गया, इन्वर्टिंग वोल्टेज भी वी एस हो गया। दैट मीन्स ये जो वोल्टेज है ये मेरा वी एस है, वी इन्वर्टिंग वी एस के बराबर है। तो मैं यहाँ पे वी एस की वैल्यू क्या लिखूंगा, क्या आएगा, R one R one upon R one plus R two into V output, ठीक है, यही है। अगर मैं यहाँ पर रीअरेंज करके V output upon V S लिख दूँ तो क्या आ जाएगा, R one plus R two upon R one which will be one plus R two upon R one V output upon V S. ये मेरे पास रिजल्ट आ गया। रिजल्ट क्या आया, आउटपुट अपॉन इनपुट वोल्टेज क्या होता है, किसी भी operational amplifier का आउटपुट अपॉन इनपुट उसका गेन होता है। तो इस operational amplifier का गेन क्या हुआ, one plus R two upon R one. That means A कौन सा एम्पलीफायर है, non inverting, non inverting V output upon V S equals to one plus R two upon R one. ये ideal non inverting op amp का गेन आ गया मेरे पास। Ideal non inverting op amp का gain output upon input that is one plus R two by R one. तो ये वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट से हमने इसका गेन निकाल लिया। वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट से वर्चुअल ग्राउंड मैंने कंसेप्ट लगाया और वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट से मैंने इसका गेन निकाल लिया। ये सबको पता होना चाहिए, लोग याद कर लेते हैं इसे। अरे याद कैसे करते हैं, one plus R two by R one non inverting op amp का गेन है। अगर मैंने यहाँ पर थोड़ा सा भी चेंज किया, फॉर्मूला आपने याद किया है one plus R two by R one, और मैंने यहाँ पर आर वन आर टू लिख दिया और आपने फॉर्मूला याद किया है, तो गड़बड़ हो गई। आप वो वाला फॉर्मूला लगाएंगे, आंसर कुछ और आएगा और वो आंसर ऑप्शन में भी होगा। तो फॉर्मूला लर्न करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। इंपॉर्टेंट क्या है, फॉर्मूला आया कैसे है। फॉर्मूला आया कैसे है, आपको रेजिस्टेंस की अरेंजमेंट पता होनी चाहिए। जो ये वाला रेजिस्टेंस है ये आर वन है, अगर आप फॉर्मूला याद कर रहे हो तो। अगर आपको फॉर्मूला याद करना है तो ये अरेंजमेंट पता होना चाहिए कि आर वन कौन सा है, आर टू कौन सा है। ऐसे नहीं कि आपने बस फॉर्मूला याद कर लिया और उसको अप्लाई कर दिया, वो चेंज हो सकता है। तो फॉर्मूला याद नहीं करना, अरेंजमेंट याद करनी है रेजिस्टेंस की। तो ये मेरा आइडियल op amp का आ, वो मैंने निकाल दिया आपके पास, ठीक है। अब हम बात करते हैं, इसको मैं इरेज कर रहा हूँ, नोट कर लीजिए। अब हम बात करते हैं फीडबैक कंसेप्ट के बारे में। देखो जो फीडबैक एम्पलीफायर है वो मैं कराऊंगा, आगे कराऊंगा, बट क्योंकि फीडबैक से रिलेटेड कुछ कंसेप्ट मुझे इसमें नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में भी यूज़ करने हैं और इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में भी यूज़ करने हैं, तो मैं कंसेप्ट आपको बता रहा हूँ फीडबैक का। आ, वो कंसेप्ट आप नोट करके रखना, ज़्यादा बॉदर नहीं करना उसके बारे में। जब हम फीडबैक एम्पलीफायर करेंगे तो इलेबरेट तरीके से उसको समझेंगे, बट अभी के लिए जितना मैं फीडबैक एम्पलीफायर को के बारे में आपको दो थोड़े दो तीन कंसेप्ट लिखवाऊंगा वो आपको लिख के रखना। समझ आएगा, ऐसी बात नहीं समझ नहीं आएगा, समझ आएगा आपको। बट फीडबैक मैं बीच में बीच में थोड़ा इंट्रोड्यूस करा रहा हूँ, तो इसलिए थोड़ा अजीब लग सकता है कि हम नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर पढ़ रहे हैं और फीडबैक बीच में कहाँ से आ गया। तो फीडबैक बीच में आया नहीं है, फीडबैक के बारे में कुछ एक दो पॉइंट बताने मेरे को, तो मैं वो आपको बताऊँगा, उसके बाद दोबारा नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर पढ़ेंगे। बट नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में थोड़ा सा फीडबैक का यूज़ है, थोड़ा सा क्या काफ़ी यूज़ है, बट आ, समझाने के लिए आपको जितना यूज़ है मैं उतना ही बताऊंगा, फिर हम बाकी जो है हम फीडबैक एम्पलीफायर में पढ़ेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर मैं आपको चार पॉइंट बता रहा हूँ फीडबैक के बारे में। बेसिकली ये चार पॉइंट क्या है, ये फीडबैक टोपोलॉजीज़ हैं। फीडबैक टोपोलॉजीज से मेरा मतलब क्या है कि जैसे आपने नेगेटिव फीडबैक देखा, नेगेटिव फीडबैक और पॉजिटिव फीडबैक मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था कि दोनों में डिफरेंस क्या है। नेगेटिव फीडबैक फीडबैक की कुछ टोपोलॉजीज़ हैं जो हमारा operational amplifier में यूज़ हम करते हैं। तो वो चार टोपोलॉजीज़ हैं और चारों के बारे में मैं आपको बता देता हूँ और फिर डिस्कस करते हैं उसके बारे में। तो वो कुछ टोपोलॉजीज जो हैं वो कुछ इस तरह से हैं। जो पहली है वो है वोल्टेज सैम्पलिंग। वोल्टेज सैम्पलिंग क्या है, जो मैंने अभी इरेज किया नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, वो मैं दोबारा बना रहा हूँ, इरेज कर दिया तक मैंने, बट यहाँ पर मैं बना देता हूँ ताकि आपको मैं समझा पाऊँ।
ये मैंने वो फिगर दोबारा बना दिया आपके पास जो लास्ट टाइम मैंने आपको बनाया था। ये R one and this is R two, ठीक है। ये जो पोर्शन है मेरा जहाँ पर आर वन और आर टू है, ये फीडबैक एलिमेंट, ठीक है। कुछ नहीं किया, नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का जो सर्किट था मैंने दोबारा बना दिया। यहाँ पर मैं आपको वोल्टेज सैम्पलिंग के बारे में बता रहा हूँ, ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना अभी, अभी के हिसाब से आप कंफ्यूज मत होना कि वोल्टेज सैम्पलिंग करंट सैम्पलिंग कहाँ से आ गया, इसमें परेशान मत होना। हम नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर ही कर रहे हैं, बीच में दो और तीन, दो नहीं चार कंसेप्ट करा रहा हूँ आपको, बस जो कंसेप्ट करा रहा हूँ उसको वैसे का वैसे समझना, उसके बाद हम इसको यूज़ करेंगे। देखो वोल्टेज सैम्पलिंग का मतलब क्या होता है, वोल्टेज सैम्पलिंग कब होती है, जब हमारा feedback element directly connected to output होता है। अगर हमारा फीडबैक एलिमेंट op amp के आ, किसी सर्किट में फीडबैक एलिमेंट डायरेक्टली आउटपुट से कनेक्टेड है तो उसको हम वोल्टेज सैम्पलिंग बोलेंगे, और अगर वो डायरेक्टली आउटपुट से कनेक्टेड नहीं है तो वो करंट सैम्पलिंग होगी। इस केस में आप देखो ये मेरा फीडबैक एलिमेंट है, ये मेरा फीडबैक एलिमेंट डायरेक्टली आउटपुट से कनेक्टेड है, दिख रहा है ना आपको, आउटपुट से कनेक्टेड है पूरा फीडबैक एलिमेंट, तो ये वोल्टेज सैम्पलिंग हुआ। तो वोल्टेज सैम्पलिंग का मतलब क्या हुआ, if feedback element is directly connected to output, then it calls voltage sampling. इसके अलावा दूसरा कंसेप्ट होगा करंट सैम्पलिंग, ठीक है। करंट सैम्पलिंग क्या है, just voltage sampling, voltage voltage sampling का उल्टा। वोल्टेज सैम्पलिंग का उल्टा है तो मैं पूरा नहीं लिख रहा, सिर्फ vice versa of voltage sampling, ठीक है। तीसरा मेरे पास कंसेप्ट है shunt mixing. Shunt mixing क्या बोलता है? If feedback element is connected to input in a shunted form, if feedback element is directly connected to input in a shunted form, then it is a shunt mixing. तो इसको लिख लेते हैं, if feedback element is connected to input in a shunted form, then it is a shunt mixing. बताऊंगा कैसे, सारा समझाऊंगा, अभी आप लिख लीजिए। फोर्थ पॉइंट मेरा आता है सीरीज मिक्सिंग। सीरीज मिक्सिंग क्या बोलते हैं? इसका उल्टा है शंट मिक्सिंग का, इसको लिख देता हूं। If feedback element is not connected with input in shunted form, ऊपर वाला कॉपी कर लेना, then it is a series mixing. इस फिगर में देखो, इस फिगर में नहीं, पहले आप देखो, मैं इस लेक्चर में आपको नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर करा रहा हूँ, ठीक है। हमें पता है हम इस लेक्चर में नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर कर रहे हैं। नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको इन्वर्टिंग एम्पलीफायर कराऊंगा। आज के लेक्चर में नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर के लेक्चर में मैंने आपको फीडबैक टोपोलॉजी के चार कंसेप्ट बताए, voltage sampling, current sampling, shunt mixing और सीरीज मिक्सिंग। इसमें से आज के लेक्चर में मैं आपको जो एग्जाम्पल दूंगा, पता है मैं सारे के एग्जाम्पल, सारे कंसेप्ट के एग्जाम्पल आपको एक साथ बता दूंगा ना तो कंफ्यूज हो जाओगे। कंफ्यूज कैसे हो जाओगे कि आ, मतलब ये कंफ्यूजन हो जाएगी कौन सा कंसेप्ट कहाँ पर आ रहा है और कौन सा सर्किट किससे रिलेट कर रहा है, क्योंकि आगे हम फीडबैक एम्पलीफायर वाले कंसेप्ट में सब कुछ पढ़ने वाले हैं दोबारा से, तो सारे कंसेप्ट एक साथ एक्सप्लेन ना करके मैं वो कंसेप्ट एक्सप्लेन कर रहा हूँ जो मैं आज के लेक्चर में यूज़ करूँगा। वो कंसेप्ट क्या होंगे? वोल्टेज सैम्पलिंग का कॉम्बिनेशन सीरीज मिक्सिंग से, और वोल्टेज सैम्पलिंग का कॉम्बिनेशन शंट मिक्सिंग से। ये मैं आपको voltage sampling with series mixing आज के लेक्चर में कराऊंगा। Voltage sampling with shunt mixing जब मैं inverting op amp कराऊंगा, आज हम non inverting op amp कर रहे हैं, नेक्स्ट लेक्चर में जब मैं inverting op amp कराऊंगा तब मैं वोल्टेज सैम्पलिंग को शंट मिक्सिंग से कराऊंगा। वैसे ही सेम करंट सैम्पलिंग को शंट मिक्सिंग से और करंट सैम्पलिंग को सीरीज सीरीज मिक्सिंग मिक्सिंग से हम आगे बढ़ेंगे। ठीक है, तो आज के लेक्चर में आपको क्या ध्यान रखना है, एक कंसेप्ट याद रखना है, वोल्टेज सैम्पलिंग को मैं कैसे सीरीज मिक्सिंग मिक्सिंग के साथ आपको बता रहा हूँ। तो देखो वोल्टेज सैम्पलिंग क्या बोल रहा है, यहाँ पर वोल्टेज सैम्पलिंग क्या बोल रहा है, if feedback element is directly connected to output then it is a voltage sampling. हमने यहाँ पर देखा ये मेरा non inverting op amp है, non inverting op amp है, non inverting op amp पे जो मेरा फीडबैक फीडबैक एलिमेंट है वो डायरेक्टली कनेक्टेड टू आउटपुट है, तो ये क्या कर रहा है, वोल्टेज सैम्पलिंग इसमें फॉलो हो रही है। ठीक है, दूसरा कंसेप्ट क्या है, सीरीज मिक्सिंग। सीरीज मिक्सिंग क्या, शंट मिक्सिंग क्या बोल रहा है, if feedback element is directly connected to input in a shunted form then it is a shunt mixing. If feedback element is directly connected to input in a shunted form then it is a shunt uh, um, mixing. But क्या फीडबैक एलिमेंट डायरेक्टली इनपुट से कनेक्टेड है? नहीं है। तो इसका मतलब ये कौन सी मिक्सिंग हो गई, सीरीज मिक्सिंग। क्यों? इन जो फीडबैक एलिमेंट है वो डायरेक्टली इनपुट से कनेक्टेड नहीं है। तो पहली बात तो ये कि मेरा कौन सा फॉलो कर रहा है, कौन सा कंसेप्ट फॉलो कर रहा है, वोल्टेज सैम्पलिंग प्लस मिक्सिंग कौन सी फॉलो कर रहा है, सीरीज मिक्सिंग। तो ये आप लोगों को समझ आया कि ये जो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर मैंने आपको बताया अभी, जिस जिसके बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं करंटली, जिसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं, वो voltage sampling plus series mixing को फॉलो कर रहा है। और ये जो कंसेप्ट है ये क्या है, ये फीडबैक की टोपोलॉजीज हैं जिसके बारे में हम फीडबैक एम्पलीफायर में आगे पढ़ेंगे। अभी मैं जितना बता रहा हूँ आपको उतना समझ आ रहा होगा, तो इसके बारे में बॉदर मत करना कि ये ये आपकी करंट सैम्पलिंग कैसे इन दोनों से कनेक्ट होगी। देखो voltage sampling with series mixing तो मैंने आपको बता दिया, voltage sampling with shunt shunt mixing में आपको inverting op amp में बताऊंगा। बाकी करंट सैम्पलिंग इन दोनों के साथ आगे जब हम फीडबैक एम्पलीफायर में पढ़ेंगे तब उसके बारे में डिस्कस करेंगे। यहाँ पर डिस्कस करने का कोई फायदा नहीं है, दोबारा पढ़ना पड़ेगा, इसलिए मैं इसका एग्जाम्पल नहीं बता रहा। आज की क्लास में मेरे को बस वोल्टेज सैम्पलिंग को सीरीज मिक्सिंग के साथ कनेक्ट करना था तो मैंने आपको ये बता दिया। वोल्टेज सैम्पलिंग क्या है, जब फीडबैक एलिमेंट आउटपुट से कनेक्टेड हो। सीरीज मिक्सिंग क्या है, जब फीडबैक एलिमेंट इनपुट से शंटेड फॉर्म में कनेक्टेड ना हो। अगर इनपुट से शंटेड फॉर्म में कनेक्टेड है फीडबैक एलिमेंट तो वो शंट मिक्सिंग हो जाएगा। ठीक है, तो ये आपको पता होना चाहिए। अब मैं इसको इरेज कर रहा हूँ क्योंकि मुझे इस सर्किट के बारे में थोड़ा सा डिस्कस कर डिस्कशन करना है। तो यहाँ पर आप देखो, ये सारा दोबारा से फीडबैक एम्पलीफायर में पढ़ेंगे, दोबारा दोबारा पढ़ने का कोई मतलब नहीं है। जो कंसेप्ट जहाँ पर ज़रूरी लग रहा है मैं वहाँ पर पढ़ा रहा हूँ, है ना, वरना तो यहाँ पर आपको सारा पढ़ा दूंगा फिर कंफ्यूजन हो जाएगी। ऐसे पढ़ोगे ना, first concept, second concept, third concept, ये बेस है, ये आपके पिलर्स हैं जो नीचे आ रहे हो ना, ये पिलर है। ऐसे पढ़ोगे तो पिलर बन जाएंगे। अगर आप बुक से पढ़ोगे ना तो उसमें क्या होगा, first concept, second concept, first concept, second concept, fourth concept, third concept. इस तरीके से पढ़ने में ना ना तो मज़ा आएगा और ना ही आपका बेस बिल्डअप हो पाएगा। इस तरीके से आप सेल्फ स्टडी करते हो, सेल्फ स्टडी करोगे तो आप ऐसा पढ़ोगे। मैं ये नहीं कह रहा पढ़ना गलत है, बिल्कुल अच्छा है, बुक में बहुत कुछ दिया होता है, बहुत सारी डिटेल्स दी होती हैं एग्जैक्टली। और मैं अपने लिए भी नहीं बोल रहा कि मैं आपको ऐसे पढ़ा रहा हूँ। अगर आप किसी टीचर से पढ़ते हैं तो डेफिनेटली उसके पास एक कोर्स कंटेंट होगा जो स्टेप बाय स्टेप तरीके से रखा होगा, जो स्टेप बाय स्टेप तरीके से उसके दिमाग में स्टेप होंगे कि आपको पहले कौन सा कंसेप्ट कराना है, बाद में कौन सा कंसेप्ट कराना है। और पहले अगर मैं आपको फोर्थ कंसेप्ट करा दूँ जिसकी यहाँ पर ज़रूरत नहीं है, यहाँ पर ज़रूरत जितनी ज़रूरत है मैंने आपको बता दिया। अगर आप इस स्टेप से चलोगे ना तो आपका बेस बिल्डअप होता जाएगा और आपको ना चीज़ें इंटरेस्टिंग लगती जाएंगी और इंटरेस्ट बनता जाएगा और आपसे क्वेश्चंस भी सॉल्व होते जाएंगे। इस तरीके से चलोगे ना, अगर आप इस तरीके से चलना है तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में इस तरीके से नहीं चला जा सकता। इस तरीके से चला जा सकता है सेमेस्टर एग्जाम में, या आप कोई किसी चीज़ पर रिसर्च कर रहे हो, क्योंकि बहुत रैंडम चीज़ें आती हैं। एक बुक खोल के देखोगे Analog Electronics की, बहुत ज़्यादा रैंडम चीज़ें आएंगी आपके पास, बहुत ज़्यादा कंफ्यूजिंग चीज़ें हैं। तो आपको कोई ना कोई ऐसा चाहिए जो आपको गाइड कर सके स्टेप बाय स्टेप तरीके से पढ़ाने के लिए। तो बस मैं ये कंसेप्ट बता रहा था, ये कोई कंसेप्ट नहीं है। अभी हम डिस्कस करते हैं जो सर्किट मैंने लास्ट उसमें आपको बताया बनाया उसके बारे में, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखें, मैं वोल्टेज सैम्पलिंग और सीरीज मिक्सिंग की आपके बारे में बात करता था। देखो voltage sampling, voltage sampling plus series mixing, इसका मतलब क्या होता है? वोल्टेज सैम्पलिंग का मतलब मेरे पास आउटपुट में मुझे वोल्टेज मिल रहा है। सीरीज मिक्सिंग का मतलब मेरे पास इनपुट पर वोल्टेज, ठीक है। तो इस कंसेप्ट को जिस op amp में वोल्टेज सैम्पलिंग और सीरीज मिक्सिंग यूज हो रहा है उसको वोल्टेज टोपोलॉजी बोलते हैं।
वोल्टेज सीरीज। तो जिस कंसेप्ट में वोल्टेज और सीरीज, वोल्टेज सैम्पलिंग और सीरीज मिक्सिंग दोनों होंगे उसको हम वोल्टेज सीरीज टोपोलॉजी बोलते हैं। वोल्टेज सीरीज टोपोलॉजी का मतलब क्या होता है, जो हमारे पास op, जिस op amp में ये वाली वोल्टेज सैम्पलिंग और सीरीज मिक्सिंग यूज़ हो रही है वो एक वोल्टेज एम्पलीफायर है। आगे बताऊंगा धीरे धीरे, जैसे हम अभी तो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर करना है, इसके बाद इन्वर्टिंग एम्पलीफायर कंप्लीट करेंगे, उसके बाद जब डिस्कस करेंगे तो आपके पास एक पूरा का पूरा कंसेप्ट होगा डिस्कस करने के लिए कि कौन सा एम्पलीफायर क्या है। तो धीरे धीरे ये चीज़ें समझ आएंगी। अगर आप स्टार्टिंग में ही थोड़ा कंफ्यूज होंगे या चीज़ों को ज़्यादा सोचने लग जाएंगे तो ना हो, स्टेप बाय स्टेप चलते रहो मेरे साथ, मैं सब करा दूंगा। क्या है कि जिसमें कंसेप्ट में वोल्टेज सैम्पलिंग और सीरीज मिक्सिंग दोनों यूज़ हो रही हैं, उसमें voltage series topology use, topology use होगी। और वोल्टेज सीरीज टोपोलॉजी का मेरा मतलब है एक वो एक वोल्टेज एम्पलीफायर है, ठीक है। वोल्टेज सीरीज टोपोलॉजी का मतलब एक वोल्टेज एम्पलीफायर है, ठीक है। अब देखो जिन्होंने कंट्रोल पढ़ा है, मतलब जो, जो स्टूडेंट फोर्थ ईयर में या फोर्थ ईयर से पास आउट हो चुके हैं उनके लिए है ये, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो मत ध्यान देना। देखो क्या है कंट्रोल में आपका ये कुछ ऐसा होता है, सी एस आर एस, ये इनपुट है आर पे R S, C S output है, और यहाँ पर आपका फीडबैक एलिमेंट होता है एच एस, और ये आपका एक समर होता है, ये नेगेटिव फीडबैक है, ठीक है। नेगेटिव फीडबैक अगर इसमें ट्रांसफर फंक्शन निकालूं C S by R S, तो ये कुछ ऐसा होता है G S upon one plus G S H S. जिन्होंने कंट्रोल पढ़ा है उनके लिए, जिन्होंने नहीं पढ़ा वो छोड़ो, कोई दिक्कत नहीं, ये कुछ इंपॉर्टेंट भी नहीं है, बस मैं आगे वाला कंसेप्ट इससे थोड़ा लिंक कर रहा हूँ। नहीं पढ़ा कंट्रोल किसी ने तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आगे देखते हैं। ये इसका ट्रांसफर फंक्शन होता है। इसमें अगर मैं देखूं ये जो जी एस है ये ओपन लूप गेन है, और ये एच एस है ये फीडबैक होता है, फीडबैक फैक्टर। ये पता होगा ना, G S open loop gain और एच एस जो एच एस है ये फीडबैक फैक्टर है, ठीक है। ये मैं मैंने बस आपको रिलेट किया कि ट्रांसफर फंक्शन में ऐसा कुछ होता है। अब क्योंकि जो हमारे पास एम्पलीफायर है वो एक op amp एम्पलीफायर है और नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर के बारे में हम पढ़ रहे हैं, तो यहाँ पर देखो जो ए गेन होगा किसी वोल्टेज एम्पलीफायर का वो क्या होता है, ए वी ले लेते हैं, A V upon one plus A V beta. यहाँ पर ए वी जो है वो ओपन लूप गेन होगा उस एम्पलीफायर का, और जो बीटा होगा वो होगा फीडबैक फैक्टर।
ठीक है, जो बीटा होगा वो होगा फीडबैक फैक्टर और जो ए वी होगा वो उसका ओपन लूप गेन होगा। ये नॉर्मल मैं बात कर रहा हूँ जो हमारी नॉर्मल वोल्टेज एम्पलीफायर होगा। हमारे पास है नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, इसके बारे में बात करते हैं। ये मैं इरेज कर रहा हूँ। हमारे पास नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है ना, तो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में अगर मैं ए नॉन इन्वर्टिंग निकालूं तो इसका क्या होगा, A open loop gain, open loop gain one plus A O L beta. यहाँ पर ए ओ एल op amp का ओपन लूप गेन है और बीटा क्या है मेरे पास, बीटा क्या है, फीडबैक फैक्टर। अब नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में फीडबैक फैक्टर क्या होगा, देखो जो आर वन के अक्रॉस जो वोल्टेज है ना, मैं उसको एक स्पेशल नाम दे देता हूँ वी एफ, क्योंकि हम ना इसको आर वन के अक्रॉस जो वोल्टेज है इसको आगे भी कई बार यूज़ करेंगे। ये जो आर वन के अक्रॉस जो वोल्टेज है इसको मैंने नाम दिया वी एफ। जो मेरे पास बीटा है वो फीडबैक फैक्टर है। मैंने जो आर वन के अक्रॉस जो वोल्टेज है, आर वन के अक्रॉस जो वोल्टेज है उसको वी एफ नाम दे दिया, क्योंकि आर वन के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो हमें आगे यूज़ करनी है, काफ़ी बार यूज़ करनी है, इसलिए मैंने उसको स्पेशल नाम दे दिया वी एफ। तो आर वन के अक्रॉस इस रेजिस्टेंस करो जो भी वोल्टेज होगी वो वी एफ होगी, ठीक है। जो बीटा है उसकी वैल्यू क्या होती है, बीटा की जो वैल्यू होती है वो V F upon V output होगी। बीटा की value V F upon V output होगी, V F upon V output. V F कौन सा रेजिस्टेंस जो आर वन के अक्रॉस है, वी आउटपुट वो है, ठीक है। अगर मैं इस वाले सर्किट में वी एफ निकालूं, इस वाले सर्किट में अगर मैं वी एफ निकालूं तो वी एफ क्या होगा, वोल्टेज डिवीजन से निकाल लेते हैं। वी एफ क्या होगा, वी एफ क्या होगा, R one upon R one plus R two into V output. और अगर यहाँ से मैं बीटा की वैल्यू निकालूँ that is V F upon R one, तो V F upon V out, V F upon V out कितना हो जाएगा, R one upon R one plus R two. ये किसकी वैल्यू आ गई मेरे पास, बीटा की। बीटा क्या है, feedback factor of voltage amplifier. ये बीटा का फॉर्मूला होता है V F upon V out. V F मैंने वी एफ जो होता है वो आर वन के अक्रॉस जो वोल्टेज होती है वो होता है, और आउटपुट हमारे पास है आर वन के अक्रॉस जो वोल्टेज होती है उसको वी एफ नाम दे दी क्योंकि आगे भी कई बार यूज़ होने वाला है, इसलिए V F upon V out निकाला। और वोल्टेज डिवाइडर रूल से मैंने वी एफ की वैल्यू निकाली, और वी एफ की वैल्यू निकालने के बाद मैंने देखा तो बीटा की value R one plus R one upon R one plus R two आ रही है मेरे पास, ठीक है। देखो अब इसके बाद अगर मैं इस वाले फॉर्मूले में यहीं पर देखो, इसके बाद अगर मैं ए नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन निकालूं तो क्या होगा। देखो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर, ये नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर हम आइडियल नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर की बात कर रहे हैं ना, तो ए ओ एल जो है वो उसका इन्फाइनाइट होगा आइडियल नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का। अगर ए ओ एल मेरा इन्फाइनाइट है तो मैं ए ओ एल को जरा इस वाले फॉर्मूले में ए ओ एल को बाहर निकालो, ए ओ एल कॉमन ले लो, one upon one by A O L plus beta आ जाएगा, ठीक है, अपॉन ए ओ एल। ये मैंने ए ओ एल को बाहर निकालते नीचे से ए ओ एल कॉमन ले लिया, तो ए ओ एल से मेरा ए ओ एल कट जाएगा। इसके बाद ये देखो ए ओ एल की जगह मैं इनफाइनाइट रखूँ तो वन बाई इनफाइनाइट जीरो हो जाएगा। That means A of non inverting amplifier, that means gain of non inverting amplifier one by beta आ गया। ये मेरा फीडबैक कंसेप्ट से आया है। इससे पहले मैंने आपको जो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का वो बताया था गेन, वो क्या था नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का। इससे पहले जो मैंने बताया था वर्चुअल ग्राउंड वाले कंसेप्ट से, वो वर्चुअल ग्राउंड वाले कंसेप्ट से आया था, और फीडबैक वाले कंसेप्ट से क्या है, A N non inverting one upon beta. तो अगर मैं इसको बीटा के वैल्यू इसमें पुट कर दूँ इस वाले फॉर्मूले में, तो मेरे पास ए नॉन इन्वर्टिंग कितना आ जाएगा, A that means non inverting amplifier का गेन इक्वल्स टू बीटा की वैल्यू कितनी है, R one R one upon R one plus R two, तो R one plus R two upon R one आ जाएगा, will be one plus R two by R one. Same आ गया जो हमने वर्चुअल ग्राउंड वाले कंसेप्ट से निकाला था, और ये हमने कैसे निकाला है, फीडबैक वाले कंसेप्ट से। तो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि जो इससे पहले हमने, मैंने जब आपको इससे पहले आइडियल नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट लगा के दिखाया था, आइडियल नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर में वर्चुअल ग्राउंड क्यों लगा था, क्योंकि उसका जो ओपन लूप गेन है वो इन्फाइनाइट था। वर्चुअल ग्राउंड लगाने के बाद जो हमने उसका गेन निकाला था, नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन था, आपने नोट्स में नोट किया होगा, उसको पलट के देखो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन क्या आया था, ये R one one plus R two by R one, one plus R two by R one आया था हमारे पास। वो हमारा किस कंसेप्ट से था, वर्चुअल ग्राउंड के कंसेप्ट से। अब वर्चुअल ग्राउंड के कंसेप्ट के बाद मैंने आपको फीडबैक का कंसेप्ट बताया था, जिसमें चार टोपोलॉजीज आपको बताई थी। उसमें से मैंने सबसे फर्स्ट वाली टोपोलॉजी, सबसे लास्ट वाली टोपोलॉजी को मिक्स करके नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर से रिलेट करके आपको बताया कि फीडबैक वाले कंसेप्ट से भी मेरा जो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन आ रहा है वो वन बाई बीटा आ रहा है। बीटा की वैल्यू अगर मैं इसमें पुट करूँगा तो one plus R two by R one आ रहा है। तो ये मेरा आ, ये वाला जो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन आया है ये फीडबैक वाले कंसेप्ट से है और सेम ही गेन मेरा वर्चुअल ग्राउंड वाले कंसेप्ट से आया था। दोनों कंसेप्ट से जो गेन आया वो सेम ही आया, लेकिन कंसेप्ट दो अलग अलग है। ठीक है, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है कि अगर आपको फीडबैक वाले कंसेप्ट से वर्चुअल ग्राउंड फीडबैक वाले कंसेप्ट से गेन निकालना है तो फॉर्मूला ये होगा वन बाई बीटा, और अगर वर्चुअल ग्राउंड वाले कंसेप्ट से निकालना है तो वो आप कन्वेंशनली जैसे वर्चुअल ग्राउंड में लगाया था फिर सॉल्व किया था वैसे करके आप उसको निकालोगे। तो दो अलग अलग कंसेप्ट बताए, और डायरेक्टली डायरेक्टली अगर आपको निकालना है, कई लोगों को पता होता है ना, जैसे मैंने फॉर्मूला रटने के लिए बोला था कि one one plus R two by R one, directly अगर आपको निकालना है, अगर आपको बीटा की वैल्यू पता है, बीटा की वैल्यू क्या होगी R one plus R two upon R one, ये वाली ना R one upon R one plus R two, beta की वैल्यू होगी। तो अगर आपको डायरेक्ट निकालना है, आ, बीटा की वैल्यू पता है आपको, तो डायरेक्ट आपको ओपन लूप गेन, डायरेक्ट आपको A N I that means non inverting amplifier का गेन निकल जाएगा, नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन ऐसे निकल जाएगा। और अगर आपको डायरेक्ट नहीं निकालना, आपको वर्चुअल ग्राउंड वाले कंसेप्ट से निकालना है, तो इससे पहले मैंने आपको बताया था, ये दो कंसेप्ट मैंने रिलेट किए। ठीक है, ये हमारा non inverting amplifier, ideal non inverting amplifier यहाँ पे खत्म होता है। आइडियल नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर के बारे में जो भी था, जितना भी था, मैंने आपको बता दिया। ठीक है, इसके बाद हम अभी स्टडी करते हैं हमारा practical non inverting amplifier. Practical non inverting amplifier study करने के लिए मैं दोबारा से सर्किट बनाऊंगा और इसमें कुछ प्रैक्टिकल एलिमेंट ऐड करूंगा। प्रैक्टिकल एलिमेंट थोड़े ऐड होंगे क्योंकि ये तो आइडियल op amp है, आइडियल op amp में इसका ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होगा, प्रैक्टिकल op amp में ओपन लूप गेन इनफाइट इनफाइनाइट नहीं होगा। तो डेफिनेटली उसमें जो है आपका वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट भी नहीं लगेगा। प्रैक्टिकल op amp में वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट क्यों नहीं लगेगा, क्योंकि ओपन लूप गेन इनफाइनाइट नहीं होगा। तो उसके लिए तो हमें जो है ये वाला फॉर्मूला ही यूज़ करना पड़ेगा, फीडबैक वाला। तो इसलिए मैंने ये आपको बताया क्योंकि वर्चुअल ग्राउंड वाला जो कंसेप्ट है वो आप आइडियल op amp में तो यूज़ कर लोगे, और प्रैक्टिकल op amp में अगर आपसे कुछ पूछ लेता है, प्रैक्टिकल op amp से रिलेटेड कोई पैरामीटर्स पूछ लेता है, तो उसके लिए आपको फीडबैक वाला कंसेप्ट यूज़ करना ही पड़ेगा, क्योंकि वर्चुअल ग्राउंड कंसेप्ट यूज़ ही नहीं हो रहा उसमें। तो फीडबैक वाला कंसेप्ट यूज़ करके आप निकालोगे तो उसका फॉर्मूला ये होगा, क्या होगा, ए आ, किसी भी आ, किसी भी क्या नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का जो गेन होगा वो वन बाय बीटा होगा, और बीटा की value R one plus R two upon R one, R one upon R one plus R two होगी बीटा की वैल्यू, वन बाय बीटा होगा R one plus R two upon R one. ठीक है, तो ठीक है, आप प्रैक्टिकल op amp स्टार्ट करते हैं। Practical non inverting op amp हम स्टार्ट करेंगे। आइडियल हमारा खत्म हो गया, इसमें किसी को कोई डाउट नहीं होना चाहिए। जो भी सीरियल सीक्वेंशियल तरीके से जो मैंने बातें आपको बताई हैं वो उसको सीक्वेंशियल तरीके से ही पढ़ोगे तो बहुत सही रहेगा, अच्छा भी लगेगा, समझ भी आएगा। अगर इधर उधर आपने नोट नहीं किया साथ में, या ये तो वीडियो रिकॉर्डेड है तो आप बाद में भी कर सकते हैं, बट नोट्स अगर आप बना रहे हो तो सीक्वेंशियल तरीके से नोट्स बनाना, जैसे मैं जो जो टॉपिक मैंने पहले बताया उसको वैसे वैसे कवर करना है। ठीक है, तो प्रैक्टिकल op amp के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। प्रैक्टिकल op amp के बारे में डिस्कस करने से पहले मैं उसका स्कीमेटिक बना देता हूँ।
ये R one, this is R two. ये जो है op amp का इनपुट इम्पिडेंस है, op amp का इनपुट इम्पिडेंस है, और यहाँ पर हम इसको कोई इनपुट वैल्यू देते हैं, से से इट इज़ वी एस। यहाँ से हम op amp का आउटपुट लेंगे, ये terminal plus V C C, this is minus V C C. यहाँ पर ये op amp का आउटपुट रेजिस्टेंस होगा आर ओ, और ये होगा ए ओ एल वी डी। अभी बताऊंगा सब, टेंशन मत लो, सब बताऊंगा, ठीक है। आर वन आर टू, ये ये जो स्कीमेटिक है ये मेरा ideal op amp का एक ideal op amp नहीं, practical op amp, practical non inverting op amp का स्कीमेटिक, इसके बारे में हम डिस्कस करेंगे। इससे पहले मैंने ideal डिस्कस किया, अब हम practical op amp, practical non inverting op amp के बारे में डिस्कस करेंगे। Non inverting op amp कैसे, हम्म non inverting op amp कैसे, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल पे इसका इनपुट हमने इनपुट दिया है और इन्वर्टिंग टर्मिनल को ग्राउंड कर रखा है, ये देखो, ठीक है। और नेगेटिव फीडबैक है, ओपन लूप गेन इसका इन्फिनाइट नहीं होगा, क्यों, प्रैक्टिकल, ठीक है। यहाँ पर जो आर आर नोट है, ये आर नोट का मतलब आउटपुट इम्पिडेंस आर नोट है, इसकी वैल्यू वेरी वेरी स्मॉल है। आर नोट क्या है, op amp का आउटपुट इम्पिडेंस। आर आई जो है वो है op amp का इनपुट इम्पिडेंस, जिसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा हाई होती है, ठीक है। अगर हम आउटपुट देखें आउटपुट देखिए, आउटपुट है ये वाला वोल्टेज प्लस जो वोल्टेज ड्रॉप है इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस, वही मेरा आउटपुट। बट क्योंकि resistance, output resistance, output impedance op amp का बहुत ज़्यादा कम है, बहुत ज़्यादा कम वैल्यू होती है इसकी, इसलिए इसके अक्रॉस जो वोल्टेज ड्रॉप होता है वो हम नेगलेक्ट करते हैं और आउटपुट हमारा वही हो जाता है जो वही हो जाता है जो ये वोल्टेज सोर्स है। और ये वोल्टेज सोर्स क्या है, open loop gain into V D. V D क्या है हमारा, यहाँ पर जो वोल्टेज है, ये वोल्टेज क्या है, नॉन इन्वर्टिंग टर्मिनल की वोल्टेज माइनस इन्वर्टिंग टर्मिनल की वोल्टेज, ठीक है, ठीक है। तो ये आउटपुट है हमारा, ये सीधा यही हो जाएगा open loop gain into V D. क्यों? क्योंकि ये आर आउटपुट जो आउटपुट रेजिस्टेंस है हमारा, इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा कम है, तो इसके अक्रॉस जो भी वोल्टेज ड्रॉप होगा वो हम नेगलेक्ट करेंगे। नेगलेक्ट करने के बाद आउटपुट वोल्टेज वही हो जाएगा जो ए एल वी डी है, तो L V A L V D मैंने यहाँ पे लिख दिया, ठीक है। ये प्रैक्टिकल op amp की बात कर रहे हैं हम, ये Ideal था, मैं इसको इरेज कर रहा हूँ। जो फीडबैक वाला कंसेप्ट है ना, उसमें ज़्यादा दिमाग मत लगाना अभी। जो कंसेप्ट मैंने आपको बताया वोल्टेज सैम्पलिंग और सीरीज मिक्सिंग, बस वहीं तक आपको सोचना है। आगे जैसे जैसे हम आएंगे अब आगे उसके बारे में बताता जाऊंगा, ठीक है। ये वी आउटपुट है, वी आउटपुट को क्या आ, मिला है मेरे को, ए ओ एल इंटू में वी डी। वी डी क्या है मेरा, V non inverting minus V inverting. V D की value non inverting minus V inverting हो, ये पता है आपको। नॉन इन्वर्टिंग कितना है, S V S minus inverting कितना है, वी एफ। जो वी एफ होता है, मैंने आपको क्या बताया था, वी एफ जो होता है वो आर वन के अक्रॉस जो रेजिस्टेंस होता है वही होता है, और आर वन के अक्रॉस जो रेजिस्टेंस है वो वी एफ है। तो ये इस पॉइंट पर जो वोल्टेज है वो वी एफ है, और इस इस पॉइंट पर जो वोल्टेज है वो ही इन्वर्टिंग वोल्टेज है। भाई वी एफ ही मेरा इन्वर्टिंग वोल्टेज है, क्यों वी एफ वी एफ इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस है, और यहाँ पर जो वोल्टेज है वही मेरा इन्वर्टिंग वोल्टेज है, क्योंकि बीच में कोई एलिमेंट नहीं है, तो इन्वर्टिंग वोल्टेज ही वी एफ है, तो इन्वर्टिंग वोल्टेज को मैंने वी एफ लिख दिया, ठीक है। बिकॉज बीटा क्या होता है, V F upon V output, तो वी एफ की वैल्यू क्या हो गई, beta V output. V F की वैल्यू मैं यहाँ पे पुट कर दूंगा, V D will be V S minus beta V output, ठीक है। ये जो वी डी की वैल्यू है इसको इस वाले फॉर्मूले में पुट करो, इसको मैं इक्वेशन नाम दे देता हूँ वन और ये दे देते हैं टू। तो ये जो वी डी की वैल्यू है इसको मैं इसमें पुट करूँगा आउटपुट के फॉर्मूले में। वी आउटपुट क्या है मेरा, A O L into V D. V D की वैल्यू यहाँ से निकालें, V S minus beta वी आउटपुट अंदर मल्टीप्लाई कर दो, A O L V S minus beta V out A O L और ये वी आउट, इसको मैं इधर लेके आया, V output plus beta V output A O L equals to A O L V S. यहाँ से मैंने वी आउटपुट को कॉमन ले लिया, one plus beta A O L equals to A O L V S. इस वी एस को मैं इसके नीचे ले जा रहा हूँ, वी आउटपुट आउटपुट के नीचे, that means V output upon V S कितना हो गया, A O L upon one plus beta A O L. A O L क्या है, open loop gain of non inverting amplifier, और ये मेरा आ गया non inverting practical op amp का gain. V output upon input मतलब क्या हुआ, ये यहाँ पर लिख देता हूँ, ये ए नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन है बट प्रैक्टिकल, ठीक है। आउटपुट बाय इनपुट है, आउटपुट बाय इनपुट किसी भी एम्पलीफायर का क्या होता है, आउटपुट बाय इनपुट होता है उस एम्पलीफायर का गेन। तो गेन मैंने लिखा ए नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर का गेन, प्रैक्टिकल है तो नीचे प्रैक्टिकल लिख दिया। इससे पहले हम अभी तक आइडियल नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर की बात कर रहे थे, तो मैंने इससे पहले आइडियल लिखा था। तो ये बेसिकली ये जो कंसेप्ट मैंने आपको बताया, इस कंसेप्ट का ये पूरा जो नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है, प्रैक्टिकल नॉन इन्वर्टिंग एम्पलीफायर है, इसका जो गेन आ गया वो ये आ गया। तो ये आपको समझ आना चाहिए। बीटा के वैल्यू आप याद रखोगे, बीटा के वैल्यू क्या है, V F upon V output. V F आप निकालोगे, वी एफ आप निकालोगे, कभी भी बीटा को ऐसे याद मत करना जैसे मैंने बताया कि बीटा को ऐसे याद करोगे ना कि बीटा क्या था हमारा, R R one upon R R one plus R two, ये था ना, ये शॉर्ट फॉर्म थी बीटा की। बट वो कब था, जब आपको ऐसे ये कन्वेंशन दिया हो कि आर टू आर टू यहीं पर लगा है, यहाँ पर, और आर वन यहाँ पर लगा है, ये कन्वेंशन आपको दिया हो तभी वो हमला प्रूफ होगा। बट जरा सा भी उन्होंने रेजिस्टेंस में चेंज कर दिया तो बीटा की वैल्यू चेंज हो जाएगी। तो आपको ये नहीं करना है, आपको ये नहीं करना है, बीटा के वैल्यू लर्न मतलब रट्टा नहीं मारना है बीटा का, बीटा को निकालना है। बीटा क्या होगा, V F upon V output. V F क्या होगा, वो वोल्टेज जो इस वाले रेजिस्टेंस के अक्रॉस होगी, तो वोल्टेज डिवीजन से आप ये वाली वोल्टेज निकाल लोगे, ठीक है, और उससे आपका बीटा निकल जाएगा। तो बीटा की वैल्यू हमेशा निकालनी, याद नहीं रखनी, बता रहा हूँ मैं, क्योंकि क्वेश्चन में थोड़ा भी चेंज आएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगी, ठीक है। Non inverting practical practical op amp का ये मेरे पास गेन आ गया, इसको नोट कर लो, मैं इरेज करता हूँ। इसके बाद हम बात करेंगे इसके इनपुट रेजिस्टेंस के बारे में और आउटपुट रेजिस्टेंस के बारे में, जो ठीक है अभी तक तो नहीं आया, बट ठीक है आपको पता होना चाहिए, मैं बता देता हूँ कि इनपुट रेजिस्टेंस और आउटपुट रेजिस्टेंस को कैसे वो करना है, रिलेट करना है, ठीक है। हो गया, मैं इसको रेज कर देता हूँ।
अब अब जरा हम आते हैं इसके इनपुट और आउटपुट इम्पेडेंस के बारे में। यहाँ पर देखो तो ये जो इस पूरे operational amplifier का रेजिस्टेंस है उसको आर आई एफ का नाम दे रहा हूँ मैं, और ये जो इस पूरे operational amplifier का आउटपुट रेजिस्टेंस है उसको आर ओ एफ नाम देते हैं। तो basically R I F, R O F, R I, R O, ये चार टर्म मेरे पास हैं, जिसमें से आर आई एफ हमारा है input impedance of this operational amplifier circuit. ये जो पूरा सर्किट है इसका इनपुट इंपिडेंस है आर आई एफ। आर ओ एफ क्या है? इस पूरे सर्किट का, नॉन इन्वर्टिंग ऑपरेशन एम्पलीफायर के सर्किट का आउटपुट इंपिडेंस। आर आई क्या है? operational amplifier का इनपुट रेजिस्टेंस जो इंटरनली मैंने आपको दिखाया है यहाँ पे। और आर ओ क्या है? operational amplifier का आउटपुट रेजिस्टेंस जो ये वाला है। ठीक है, ये चारों टर्म नोट कर लेना उसके सामने कि क्या क्या कौन सी कौन सी टर्म है आपको पता होना चाहिए। ठीक है, अब देखो हमें आर आई एफ की वैल्यू निकालनी है। अगर हमें आर आई एफ की वैल्यू अगर हमें निकालनी है, आर आई एफ देखो कैसे निकालेंगे। आर आई एफ क्या है? इस पूरे सर्किट का input impedance. R I F क्या होगा? इस पूरे सर्किट में जो करंट जा रहा है दैट इज ये आई इन, इस पूरे सर्किट में एक्सटर्नल सोर्स की वजह से करंट आई इन जा रहा है ना, तो V S upon I input, ठीक है, ये इसमें करंट जा रहा है। अगर मैं ऑप एम्प के इंटरनल की बात करूं, इंटरनल उसकी बात करूं, इंटरनल सर्किट की बात करूं, तो वी डी कितना हो जाएगा? आई इन इंटू आर आई। देखो ये तो आर आई एफ था पूरे सर्किट का इनपुट इंपिडेंस, बट अगर मैं इंटरनल उसकी बात कर रहा हूँ इसकी, तो ये यहाँ पर जो करंट जा रहा है वो इंटू आर आई मेरा वी डी हो जाएगा। वी डी जो है इस टर्मिनल के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो इसमें जो करंट जा रहा है इंटू आर आई हो जाएगा। तो मैंने वही लिखा है V D equal to I in into R I. इसको मैं इक्वेशन वन दे देता हूँ। ठीक है, सेकंड क्या है मेरे पास, अगर हम V S V output upon V S देखें जो कि है इस operational amplifier का, नॉन इन्वर्टिंग operational amplifier का गेन, वो क्या होगा? A O L upon one plus A O L beta.
यही हमने निकाला था इससे पहले practical op amp का, practical non inverting op amp का जो गेन होता है वो क्या होता है, A O L upon one plus A O L beta, A O L open loop gain, beta feedback factor, beta की वैल्यू होती है R one upon R one plus R two. But फॉर्मूले से याद नहीं करना, V F by V output से याद, वी एफ निकालोगे उसके बाद वी आउटपुट से डिवाइड करोगे तो वो हमारा बीटा होगा, फॉर्मूले से याद नहीं करना है, ठीक है। तो A O L open loop gain हो गया one plus A O L beta, उसका बीटा फीडबैक फैक्टर हो गया A O L open loop gain हो, ठीक है। आउटपुट की, आउटपुट का जो फॉर्मूला है वो आपको पता है, आउटपुट क्या होता है किसी भी op amp का, उसका गेन इनटू में आ, उसका इनपुट, अरे भाई वी आउटपुट क्या होगा, A O L into V D, यही तो होगा, open loop gain into V D उसका आउटपुट होगा किसी भी op amp का। तो ए ओ एल की जगह मैं लिख देता हूँ ए, आउटपुट की जगह मैं लिख देता हूँ A O L into V D upon V S equals to A O L upon one plus A O L beta. V D upon V S will be one upon one plus A O L beta, ठीक है। वी डी की वैल्यू क्या है, I in R S, I in R I upon V D की value I in R I upon ये वी अपॉन वी एस आ जाएगा, equals to one upon one plus A O L beta. इसको रीअरेंज करने के बाद मुझे आर आई की वैल्यू क्या मिल जाएगी, आर आई की वैल्यू क्या मिल जाएगी, आर आई यानी V S upon I N की value, V S upon I N की वैल्यू, आर आई एफ निकाल रहे हैं ना, V S upon I N की जो वैल्यू है वो हो जाएगी R I one plus A O L beta. आप रीअरेंज करोगे ना इसे तो आपको V S upon I N की वैल्यू ये मिल जाएगी, V S upon I N की वैल्यू आर आई ब्रैकेट में one plus A O L beta मिल जाएगी। और V S upon I N ही हमारा आर आई एफ है, यही हमारा आर आई एफ है। आर आई एफ क्या है, input impedance of this circuit, non invert practical non inverting amplifier का जो सर्किट है उसका जो इनपुट इम्पिडेंस है वो आर आई एफ है। डेरिवेशन याद करने की ज़रूरत नहीं है, डेरिवेशन आप याद नहीं करोगे, सीधा फॉर्मूला देखो, फॉर्मूला याद करने की भी ज़रूरत नहीं है। फॉर्मूला आया कैसे ये पता होना चाहिए, इसलिए मैं डेरिवेशन कर रही है, वरना इतना मतलब Analog electronics को इतना डिफिकल्ट तरीके से मत लो। Analog electronics बहुत ईजी चीज़ है, कुछ नहीं किया वैसे मैंने कैलकुलेशन नहीं किया, बट मैं वैसे बता रहा हूँ। डेरिवेशन से अगर आपको लग रहा है कि ये पता नहीं कैसे कैसे आएगा तो सीधा बस मेरे को ये बताना था कि इनपुट रेजिस्टेंस जो इनपुट इंपिडेंस है op amp का, non inverting op amp का, वो ये है। अब ये मैं डायरेक्ट आपको बताता तो आप मेरे से दस सवाल पूछते कि आर आई क्या है, A O L one plus A O L कैसे आ गया इनपुट इम्पिडेंस, तो कैसे आया ये बस बताने के लिए डेरिवेशन कराया, याद नहीं करनी है, आपको इससे कुछ लेना देना है नहीं आपका, ठीक है। अब इंजीनियर से मैंने बताया हर चीज़ के पीछे का फैक्ट तो पता होना चाहिए, और मैं आपको चीज़ रटवा नहीं रहा, समझा रहा हूँ। अगर रटवा रहा होता तो शायद मैं आर आई एफ का सीधा फॉर्मूला लिख देता और आगे बढ़ जाता, बट मुझे समझाना है इसलिए मैंने डेरिवेशन करके आपको बता दिया। कंफ्यूज मत होना, बस मेरे को आर आई एफ का बताना था। तो आर आई एफ का मतलब पता लग गया आपको, आर आई एफ क्या है हमारे पास, इस पूरे सर्किट का इनपुट इम्पिडेंस है, ठीक है। अब देखो भाई, वैसे तो आर आई एफ की इतनी ज़्यादा ज़रूरत थी नहीं, ज़्यादा ज़रूरत नहीं थी। क्यों? क्योंकि अगर देखो मेरा ये Ideal होता, अगर ओपन लूप गेन बहुत ज़्यादा होता, ओपन लूप गेन बहुत ज़्यादा होता, ideal open loop gain infinite होता, ये देखो यहाँ पर ओपन लूप गेन इनफाइनाइट होता तो डेफिनेटली आई एफ तो इनफाइनाइट हो ही जाता। ओपन लूप गेन में कुछ भी ऐड मल्टीप्लाई करूँगा वो इनफाइनाइट ही हो जाएगा अगर ओपन लूप गेन इनफाइनाइट हुआ। बट बाई चांस अगर operational non inverting operational amplifier आपको प्रैक्टिकल दे दिया, उसकी कोई ना कोई वैल्यू दे दी, कोई छोटी वैल्यू दे दी, for example ten ten raise to power four ना देके, जब मैंने बताया था टेन रेस टू पावर फोर या उससे ज़्यादा है तो आप Ideal Op Amp लोगे, टेन रेस टू पावर फोर ना देके कुछ कम वैल्यू दे दी, टेन दे दी, ट्वेंटी दे दी, फिफ्टी दे दी, सिक्स हंड्रेड दे दी, तब हमारा जो आर आई एफ है वो इनफाइनाइट नहीं होगा, तब उसकी कोई ना कोई वैल्यू होगी। और जब कोई ना कोई वैल्यू होगी तो आपको बीटा कैलकुलेट करना पड़ेगा, ए ओ एल आपको दिया ही होगा कोई भी हंड्रेड फिफ्टी जो भी वैल्यू दी होगी, और इनपुट इम्पिडेंस आपको गिवन होगा। क्यों? क्योंकि उसमें जब ए ओ एल की वैल्यू दी हुई है तो वो प्रैक्टिकल है, Ideal तो है नहीं। अगर Ideal होता तो आर इनपुट भी इनफाइनाइट होता, लेकिन Ideal तो है नहीं और प्रैक्टिकल है, क्यों? ए ओ एल की वैल्यू कोई ना कोई दी हुई है। हवा में पता चल रही है, मैं एक काम करता हूँ उसको आपको थोड़ा सा यहाँ पे एलैबोरेट कर देता हूँ। देखो जैसे अगर ये जो ए ओ एल है, अगर ये इनफाइनाइट दिया होता, आपको इनफाइनाइट दिया होता तो क्या आर आई एफ आपका इनफाइनाइट नहीं होता? ए ओ एल में कुछ भी मल्टीप्लाई करो A L R I R I F infinite होता ना। अगर ए ओ एल की वैल्यू कुछ भी दी होती, से हंड्रेड दी होती, ओपन लूप गेन की वैल्यू हंड्रेड दी होती, तो क्या आर आई एफ इनफाइनाइट हो पाता आपका? नहीं होगा इनफाइनाइट भाई। आर आई एफ की वैल्यू क्या है? R I plus A O L और बीटा। जब आर आई, जब ओपन लूप गेन की वैल्यू हंड्रेड है तो आर आई भी मेरा कुछ ना कुछ वैल्यू तो होगी, इनफाइनाइट तो नहीं होगा। और आर आई, आर आई भी इनफाइनाइट नहीं है, आर आई एफ भी इनफाइनाइट नहीं है, आर आई भी इनफाइनाइट नहीं है, ए ओ एल भी इनफाइनाइट नहीं है, बीटा की भी कोई ना कोई वैल्यू होगी, इसलिए आर आई एफ भी इनफाइनाइट नहीं होगा। अगर प्रैक्टिकल Op Amp दे दिया तो आपको ये कैलकुलेट करके आर आई एफ की वैल्यू निकालनी पड़ेगी। तो ये ध्यान रखना, अगर आपसे कभी आर आई एफ पूछा है किसी भी क्वेश्चन में तो डेफिनेटली उसकी ओपन लूप गेन की वैल्यू हाई नहीं दी होगी, इनफाइनाइट नहीं दी होगी, कोई ना कोई वैल्यू होगी। और अगर ओपन लूप गेन की भी कोई ना कोई वैल्यू नहीं दिया तो R I input impedance of op amp, not a circuit, input impedance of op amp की भी वैल्यू कुछ ना कुछ दी होगी और आपसे आई आर आई एफ निकाल लोगे, ठीक है। तो ये इनपुट इम्पिडेंस ऑफ op amp है आर आई एफ, ठीक है। सेकंड मैं आपको एक और बताया था कि यहाँ से हम निकालेंगे इसका आर ओ एफ, जो मैंने चार पॉइंट आपको निकाले थे। देखो R output impedance of op amp तो मैंने बताया बहुत स्मॉल वैल्यू होती है, तो हम उसको नेग्लेक्ट भी कर देते हैं, इसलिए हमारा output A O L into V D आया था, क्योंकि हमने यहाँ पर वोल्टेज ड्रॉप को नेग्लेक्ट कर दिया था। इसके बाद अगर मैं पूरे सर्किट का आउटपुट इम्पिडेंस देखूँ तो वो क्या होगा, तो ये आपने नोट कर लिया, मैं इरेज कर रहा हूँ। पूरे सर्किट का आउटपुट इम्पिडेंस क्या होगा, आर ओ एफ क्या होगा हमारा, आर ओ एफ इस तरफ, इस पॉइंट से अगर हम अंदर की तरफ सर्किट में देखेंगे तो जो रेजिस्टेंस हमें मिल रहा है वही हमारा आउटपुट इम्पेडेंस होगा, आउटपुट रेजिस्टेंस होगा इस पूरे सर्किट का। आर ओ एस इस पूरे सर्किट का आउटपुट रेजिस्टेंस है और आर ओ op amp का आउटपुट रेजिस्टेंस है। तो आर ओ एफ निकालने के लिए मुझे इस पॉइंट से अंदर की तरफ देखना पड़ेगा, दैट मीन्स वो इस पॉइंट से थेवेनिन रेजिस्टेंस होगा इस पूरे सर्किट का। थेवेनिन रेजिस्टेंस निकालने के लिए हम क्या करते थे, वोल्टेज सोर्स को शॉर्ट सर्किट करते थे, ये सबको याद होगा, नेटवर्क थ्योरी का बेसिक है। तो इस वोल्टेज सोर्स को मैंने शॉर्ट कर दिया और इसको ग्राउंड कर दिया, ये ग्राउंड हो जाएगा, ठीक है, ये ग्राउंड हो गया। अब मेरे पास मैं इस पॉइंट से रेजिस्टेंस देखूंगा और इस पॉइंट से रेजिस्टेंस देखने के बाद जो आर टी एच है मेरा आर ओ एफ, वही आर टी एच ही आर ओ एफ, आर ओ एफ है, और आर, आर टी एच क्या होगा, V D C upon I D C. D C current इस पॉइंट, इस पॉइंट पर जो वोल्टेज है और इस पॉइंट पर जो वोल्टेज है उससे जो अंदर करंट जा रहा है डीसी करंट, वही मेरा आर टी एच होगा। तो ये वी आउटपुट ही वी डी सी है और यहाँ से जो करंट जा रहा है मान लेते हैं आई डी सी, ये करंट जा रहा है अंदर की तरफ op amp में। ये करंट यहाँ इस जंक्शन से डिवाइड हो जाएगा, इधर आई टू और इधर आई वन, आई टू इस ब्रांच में हो जाएगा और आई वन इधर चला जाएगा डायोड op amp के अंदर। op amp के अंदर आई वन जा रहा है तो इधर बाहर आई टू जा रहा है। अब अगर इधर देखें तो हमारा जो आउटपुट रेजिस्टेंस है ना op amp का, वो बहुत छोटा है R one and R two R two से। बताया था ना आउटपुट इंपिडेंस op amp का बहुत कम होता है, स्मॉल होता है, इसलिए इसके अक्रॉस जो वोल्टेज हमने ली थी वो भी नेग्लेक्ट कर दिया था जब हमने V output equal to A O L into V D लिखा था, और इसके अक्रॉस जो वोल्टेज है वो नेग्लेक्ट कर दी थी। नेग्लेक्ट कर दी थी क्यों? क्योंकि R O F, R O की वैल्यू बहुत कम होती है। तो आर ओ की वैल्यू बहुत कम है इन दोनों रेजिस्टेंस के कंपेरिजन में, इन दोनों रेजिस्टेंस के कंपेरिजन में, तो इसमें जो करंट होगा वो बहुत ज़्यादा होगा। दैट इज़ आई वन की जो वैल्यू है वो very very big than I two. I one की वैल्यू आई टू से बहुत ज़्यादा होगी। आई वन की वैल्यू आई टू के आई टू से बहुत ज़्यादा होगी तो आई टू को नेग्लेक्ट कर सकते हैं, ये जो आई टू है इसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं, नेग्लेक्ट कर दिया मैंने इसे। अब मुझे आई, आई वन मिल रहा है। तो अगर मैं इस पॉइंट से वी, वी डी सी की वैल्यू देखूँ, that is V output equal to V D C की वैल्यू देखूँ, वी डी सी कितना हो जाएगा, ये I one into R O, plus A O L V D. तो V D C equals to V D कितना है हमारा, V non inverting minus V inverting होता है V D. Non inverting, non inverting कितना है, नॉन इन्वर्टिंग मेरे पास जीरो है क्योंकि ग्राउंड है। इन्वर्टिंग कितना है, इन्वर्टिंग मैंने बोला था इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो वोल्टेज है वही इन्वर्टिंग है, और इन्वर्टिंग इस रेजिस्टेंस के अक्रॉस वोल्टेज कितनी है, वी एफ। तो इन्वर्टिंग मेरा वी एफ हो गया। मुझे पता है बीटा जो होता है वो V F upon V naught होता है, इससे मुझे वी एफ की वैल्यू मिल गई कितनी, बीटा वी नॉट। तो इस वैल्यू बीटा को मैं यहाँ पर रखूँगा और वी डी की वैल्यू को निकालूंगा। वी डी कितना हो गया मेरा, माइनस बीटा वी नॉट। और इस वी डी की वैल्यू मुझे इसमें रखनी है, इस वाले, इस वाले सर्किट में, इस वाले इक्वेशन में, इक्वेशन एक में, इक्वेशन टू, इक्वेशन एक को दोबारा कंटिन्यू करूंगा और वी आउटपुट मेरे पास कितना आ जाएगा, I one ही मेरा I D C है, I one he I D C है, I one जो है देखो I one he I D C होगा क्योंकि आई टू तो जीरो हो गया, आई टू तो हमने नेगलेक्ट कर लिया, I one equals to I D C ये लिख लेना, I one he I D C है तो I one I D C लिखा, R O plus A O L minus beta V D, V D की value minus V beta V output, V D की वैल्यू बीटा वी आउटपुट है। यहाँ से मैं थोड़ा सिंप्लीफाई करूँगा इसे, I D C R O minus A O L beta V D C, V D C, V output he V D C है, इसको उधर लेके आ गया तो V D C plus A O L beta V D C equals to I D C R O. जो मुझे आर टी एच निकालना है वो I D, I D C upon I V D C upon I D C है, V D C upon I D C है, तो यहाँ से मैं वी डी सी को कॉमन निकाल लूँ, one plus A O L beta equals to I D C R naught. V D C by I D C कितना हो जाएगा, R O upon one plus A O L beta. अगर आपको दिख रहा है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं दिख रहा तो मैं दोबारा लिख देता हूँ, V D C upon I D C will be R output upon one plus A O L beta. ये मेरा आर टी एच आ गया और आर टी एच ही मेरा आर और R O F, that means output impedance. ये मेरा आउटपुट इम्पिडेंस आ गया, ठीक है। इसमें भी अगर ए ओ एल हमें इनफाइनाइट दिया हुआ है, Ideal दिया हुआ है, तो इस पूरे आ, उसकी वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी, आउटपुट सर्किट के आउटपुट इम्पिडेंस की वैल्यू ज़ीरो हो जाएगी। अगर ए ओ एल की वैल्यू ज़ीरो नहीं दी हुई, दैट मीन्स कोई practical वैल्यू दी हुई है फिफ्टी, हंड्रेड, टू हंड्रेड, कोई मतलब कंपेरेबल वैल्यू दी हुई है, कम दी हुई है, तो उससे हम निकालेंगे फिर आउटपुट इम्पिडेंस सर्किट का। तो इस पर क्वेश्चन numerical आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। Input impedance, output impedance, non inverting amplifier पे क्वेश्चन आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, प्रीवियस ईयर में नहीं आए हुए, बट इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये। ESE में आपको मिल जाएंगे क्वेश्चन इसमें से। डेरिवेशन की चिंता मत करना, डेरिवेशन नहीं याद करनी है आपको, बस आउटपुट बताना होता है मेरे को ये वाला, ये आउटपुट आया कैसे, इस चक्कर में मुझे डेरिवेशन करानी पड़ती है। अगर सीधा बताऊंगा तो आपको समझ नहीं आएगा, समझ आ जाएगा, रटना पड़ेगा, अब वो मैं चाहता नहीं कि आप कोई भी चीज़ रटो, ठीक है। यहाँ पर non non inverting amplifier practical और Ideal दोनों ख़त्म होते हैं। Ideal मैंने आपको पहले करा दिया, अब मैंने आपको Practical करा दिया। Practical non inverting amplifier के जो इंटरनल कैरेक्टरिस्टिक्स होते थे, आर इनपुट और आर आउटपुट, वो उसके बारे में बताया। फिर पूरे सर्किट के जो आर आई एफ और आर ओ एफ है, दैट मीन्स पूरे सर्किट के इनपुट इम्पिडेंस और आउटपुट इम्पिडेंस, उसके बारे में डिस्कस किया। पहले मैंने Ideal op amp का मैंने आपको आ, आ, उसका गेन बताया, ए एन।